नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा एक टर्म में लेने की तैयारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा के पैटर्न में एक बार फिर से बदलाव हो सकता है। अब इसकी परीक्षा दो टर्म की जगह एक टर्म में करने पर विचार किया जा रहा है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने इस पर चर्चा करने के लिए गुरुवार को काउंसिल के अध्यक्ष एवं सचिव को अपने आवास पर बुलाया है। बता दें, मंत्री आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की परीक्षा भी दो टर्म की जगह एक टर्म में करने पर अधिकारियों के साथ चर्चा करेंगे। बता दें कि शिक्षा विभाग ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को दो टर्म की परीक्षा लेने के निर्देश दिए हैं। इसके तहत पहले टर्म की परीक्षा दिसंबर माह में होनी थी, जबकि दूसरे टर्म की परीक्षा अगले साल अप्रैल माह में। मंत्री अब इसकी समीक्षा करेंगे कि दो टर्म में परीक्षा लेना विद्यार्थियों के हित में कितना सही है। इस क्रम में सीबीएसई सहित दूसरे बोर्ड की परीक्षा के पैटर्न पर भी विचार किया जाएगा। Jharkhand के एक लाख चौदह हजार किसानों को नहीं मिलेगा पीएम किसान का लाभ। Jharkhand में एक लाख चौदह हजार किसान प्रधानमंत्री किसान योजना का दोहरा लाभ ले रहे थे। ये किसान अब पीएम किसान योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। ये वैसे किसान हैं जिनकी एक से अधिक जिलों में जमीन थी। ऐसे किसान कई जिलों से पीएम किसान योजना का लाभ ले रहे थे। जांच में ऐसे किसानों की संख्या बढ़ने की उम्मीद है। राज्य सरकार केंद्र के साथ मिलकर ऐसे किसानों को चिन्हित कर रहा है। पूरे देश में इस तरह का मामला था। किसानों को उनके लैंड रिकॉर्ड के आधार पर चिन्हित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। अब तक राज्य में 22 लाख किसानों को चिन्हित किया गया है जो दोहरा लाभ ले रहे थे। बता दें, पहले भारत सरकार ने किसानों के नाम और उनकी जमीन के आधार पर पीएम किसान योजना के लिए लाभों तय किया था। इसके प्रावधान था कि एक किसान एक ही बार लाभ ले सके। मंत्री जगरनाथ महतो समेत कई आईएएस तक पहुंची ईडी जांच की आंच। Jharkhand सरकार के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो और उनके पीए पवन कुमार समेत कई आईएएस, आईपीएस अफसरों, खनन माफिया व जिला खनन पदाधिकारियों पर लगे आरोपों पर ईडी के पत्राचार के बाद हरकत में आए पुलिस मुख्यालय के निर्देश पर सीआईडी ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को पत्र लिखकर रिपोर्ट मांगी है। जिलों को भेजी गई रिपोर्ट में सीआईडी के आईजी ने ईडी को 26 पत्रों का हवाला दिया है, जो गत 8 अगस्त को आईजी मानवाधिकार के नाम से भेजा गया था। बता दें, सीआईडी ने लिखा है कि पत्रों में जिन पर आरोप है उनके विरुद्ध अगर कोई प्राथमिकी, चार्जशीट, कांड या वाद हो तो उससे संबंधित कागजात अपराध अनुसंधान विभाग को उपलब्ध कराए। सीआईडी उक्त कागजात को पुलिस मुख्यालय को देगी, जहां से उन दस्तावेजों को ईडी को सौंपा जाएगा।
Jharkhand में चार साल बाद नौ सौ छियालीस दरोगा की सीधी भर्ती जल्द। Jharkhand में चार साल बाद अब नौ सौ छियालीस दरोगा की सीधी नियुक्ति होगी। पुलिस मुख्यालय ने गृह विभाग को इसकी अधियाचना भेजी है। इसमें कहा गया है कि यह दरोगा की भर्ती के लिए राज्य कर्मचारी चयन आयोग JSSC को भेजी जाए। अधियाचना के मुताबिक पाँच सौ छियानवे की भर्ती रेगुलर नियुक्ति के आधार पर होगी। इसके लिए रोस्टर क्लियरेंस भी हो चुका है। इसके अलावा जिला इकाइयों में बैकलॉग की 350 रिक्तियां हैं। इन दोनों को मिलाकर कुल नौ सौ छियालीस पदों पर नियुक्ति होगी। इसके अलावा सार्जेंट के खाली पड़े उनतीस पदों पर भी बहाली होगी। बता दें, सार्जेंट के स्वीकृत पद हैं, इनमें से इकहत्तर कार्यरत हैं। गौरतलब है कि राज्य में अब तक सिर्फ दो बार ही दरोगा की सीधी नियुक्ति हुई है। बता दें, वर्ष 2012 में और 2018 में बहाली हुई थी। इनमें स्पेशल ब्रांच के 480 दरोगा भी शामिल हैं। दीपावली व छठ को देखते हुए Jharkhand से बिहार के लिए दो स्पेशल ट्रेन। दीपावली और छठ को देखते हुए टाटा नगर रेलवे स्टेशन से खुलने वाली ट्रेनों में वेटिंग लिस्ट लंबी हो चुकी है। करीब 350 से अधिक वेटिंग है। बिहार और उत्तर प्रदेश जाने वाली ट्रेनों की सीटें फुल है। इसके लिए Santragachi Patna Santragachi Chhath festival special train चलाई जाएगी। बता दें, 28 अक्टूबर को संतरागाछी पटना संतरागाछी ट्रेन टाटा नगर से अठारह बजकर पच्चीस मिनट पर खुलेगी, जो 29 अक्टूबर को पटना संतरागाछी छठ फेस्टिवल ट्रेन टाटा नगर से एक बजकर पंद्रह मिनट पर पहुंचेगी। दीपावली और छठ के कारण बसों में सीटों की बुकिंग शुरू हो गई है। दीपावली के बाद की सीटें बुक हो चुकी है। बस एसोसिएशन के राम उदय शर्मा ने बताया है कि दीपावली के बाद पटना, छपरा, सिवान, बिहार शरीफ समेत अन्य जगहों को जाने वाली बसों में सीटें बुक हो चुकी है। 18 अक्टूबर को Ranchi में जुटेंगे बीजेपी समर्थित पंचायत प्रतिनिधि। भाजपा राज्य सरकार के खिलाफ सड़क पर उतरेगी। 18 अक्टूबर को राज्य भर के पार्टी समर्थित पंचायत प्रतिनिधियों को Ranchi बुलाया है और पार्टी का दावा है कि निर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों में आधे भाजपा समर्थित हैं। पार्टी इनका सम्मान करेगी। पंचायत प्रतिनिधियों के सम्मेलन में आंदोलन का बिगुल फूकेगी। बुधवार को प्रदेश पदाधिकारी, जिला अध्यक्ष व जिला प्रभारियों की बैठक हुई है। बैठक में क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र नाथ त्रिपाठी विशेष रूप से मौजूद थे। पार्टी नेताओं को राज्य सरकार के खिलाफ अभियान तेज करने को कहा है। केंद्र सरकार की उपलब्धियों को लोगों तक ले जाने का भी निर्देश दिया गया है। Jharkhand प्रशासनिक सेवा के 40 अधिकारी बने आईएएस। Jharkhand प्रशासनिक सेवा के 40 पदाधिकारियों को प्रोन्नति देकर भारतीय प्रशासनिक सेवा में नियुक्त किया गया है। बुधवार को केंद्रीय कार्मिक मंत्रालय ने इससे संबंधित अधिसूचना जारी कर दी है। केंद्र सरकार ने वर्ष 2019, 20 और 21 की रिक्तियों के विरुद्ध आईएएस में प्रोन्नति दी है। 2019 की रिक्तियों के विरुद्ध 16 अफसरों को प्रोन्नति दी गई। इनमें नेसार अहमद, रविरंजन मिश्रा, आलोक त्रिवेदी, संजय सिन्हा, मनोज जायसवाल, अनिल कुमार सिंह, हरि कुमार केसरी आदि शामिल हैं।
Jharkhand ओपन विश्वविद्यालय में शुरू होंगे 27 कोर्स। Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी में शीघ्र ही 27 सर्टिफिकेट व डिप्लोमा कोर्स शुरू होंगे। इसी सत्र में नामांकन प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी में है। नामांकन चार्जर पोर्टल के माध्यम से होगा। राज्यपाल सह कुलाधिपति व राज्य सरकार द्वारा विश्वविद्यालय के सर्टिफिकेट व डिप्लोमा कोर्स आरंभ करने की स्वीकृति दे दी गई है। स्नातक व स्नातकोत्तर कोर्स शुरू करने के लिए यूजीसी के पास स्वीकृति के लिए प्रस्ताव भेजे गए हैं। फिलहाल सर्टिफिकेट व डिप्लोमा कोर्स क्रमशः छः माह, बारह माह व अठारह माह के होंगे। छः माह से बारह माह के कोर्स में दस प्लस टू के आधार पर और अठारह माह के कोर्स में स्नातक स्तर पर नामांकन लिए जाएंगे। Ranchi के जगन्नाथपुर मंदिर में गर्भगृह की जांच। जगन्नाथपुर मंदिर का गर्भगृह क्यों गर्म हो रहा है, इसकी जांच करने बुधवार को भूवैज्ञानिक मंदिर पहुंचे। चार सदस्यीय टीम ने करीब एक घंटे तक जांच की। प्रारंभिक जांच रिपोर्ट के अनुसार टाइल्स में सिलिका होने के कारण फर्श गर्म होने की वजह बताई गई। कहा गया है कि घबराने की जरूरत नहीं है, अगर भविष्य में फर्श के गर्म होने की सूचना मिलती है तो तापमान बढ़ता है, तब विस्तृत सर्वेक्षण की आवश्यकता होगी। खान एवं भूतत्व विभाग के निदेशक विजय ओझा के निर्देश पर जगन्नाथ मंदिर में जांच करने पहुंची टीम में सहायक निदेशक अनिमा खेस, जियोलॉजिस्ट सर्वेश ऋषभ प्रभात और पर्यवेक्षक जीपी राय थे। JSSC में तेरह हजार पाँच सौ तिरासी पदों पर नियुक्ति की चल रही तैयारी। Jharkhand सरकार द्वारा नियुक्ति नियमावली में बदलाव किए जाने के बाद अब नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो गई है। JSSC द्वारा इस वर्ष दस नियुक्ति परीक्षाओं के लिए प्रक्रिया शुरू की गई है। राज्य में नियमावली नहीं होने से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही थी। JSSC द्वारा ली जाने वाली परीक्षाओं में Jharkhand के विद्यार्थियों को ही मौका मिले, इसके लिए राज्य से मैट्रिक व इंटर की परीक्षा पास होना अनिवार्य किया गया है। बता दें, आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए इस प्रावधान को शिथिल किया गया है। नियमावली में संशोधन के बाद JSSC व जेपीएससी को नियुक्ति के लिए अधियाचना भेजी जा रही है। बता दें, राज्य में वर्तमान में तेरह हजार पाँच सौ तिरासी पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। इस दौरान Jharkhand लोक सेवा आयोग और Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा बाईस सौ तिरसठ नियुक्ति भी की गई है। JSSC अध्यक्ष को ईडी की नोटिस। ईडी ने Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष को नोटिस जारी कर Ranchi स्थित JSSC स्टेडियम के निर्माण से संबंधित टेंडर और निर्माण लागत का ब्यौरा मांगा है। वर्ष 2009 से 16 तक स्टेडियम में किए गए कार्यों और इसके टेंडर से संबंधित सूचनाएं देने के लिए कहा गया। इन आठ वर्षों के दौरान जेएससीए को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड से प्राप्त राशि का भी हिसाब देने को कहा गया। 9 अक्टूबर को संपन्न भारत दक्षिण अफ्रीका मैच के पूर्व ईडी की नोटिस जेएससीए अध्यक्ष को प्राप्त हुई है। हालांकि इनकी ओर से अब तक ईडी को नोटिस का जवाब नहीं भेजा गया है।
ऑपरेशन के दौरान महिला के पेट में छोड़ा कपड़ा, हालत नाजुक। जमशेदपुर में डॉक्टर की लापरवाही अभी भुलाया भी नहीं गया था कि राजधानी Ranchi में फिर एक ऐसा मामला सामने आया है जिसमें डॉक्टर की लापरवाही ने सबके सदमे में डाल दिया है। सरकारी डॉक्टर ने इस बार महिला का ऑपरेशन कर पेट में कपड़ा छोड़ दिया। यह मामला Ranchi के डोरंडा का है, जहां 5 जुलाई को आरती वर्मा की सिजेरियन डिलीवरी हुई थी। डॉक्टर चंचला ने गर्भवती महिला आरती वर्मा का ऑपरेशन किया था। ऑपरेशन के दौरान पीड़ित महिला के पेट में कपड़ा छोड़ दिया था। अब महिला की हालत गंभीर बनी हुई है। महिला के पति ऑटो ड्राइवर हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है कि वह दूसरे जगह ऑपरेशन कराएं। धन्यवाद। हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा एक टर्म में होनी चाहिए या दोनों टर्म में होनी चाहिए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.